Hello and welcome Anil और मेहमान, और आप सब देख रहे हैं INBCN news. और आज मेरे साथ है सोनू सूद, जिसको हम इंसानियत का कोई चेहरा होता होगा ना तो वो ये चेहरा है। सबसे पहले तो आपको कॉन्ग्रेचुलेशन कि आपको गोल्डन वीजा मिला है दुबई की तरफ से। एंड लिटरली आज पूरा हिंदुस्तान गर्व करता है कि हमारे बीच एक ऐसे शख्स रहते हैं जो रोज इंसानियत को जिंदा करवाता है और बताता है कि इंसान के अंदर इंसानियत होना कितना ज़रूरी है। कितना मुश्किल रहा है ये सफ़र, corona काल से लेकर अभी तक आप इतने लोगों की मदद कर चुके हैं सर कि हर कोई आज आंसुओं में, दुआओं में, हर वक्त हर लम्हा आपको याद करता है।
मुझे लगता है कि ज़िंदगी का एक मकसद मिला है, एक दिशा मिली है और मैं बहुत ब्लेस्ड फील करता हूँ कि ईश्वर ने आज मुझे इस लायक समझा कि मैं मेरे थ्रू इतने लोगों की जान बच सकती है। बट मिशन लंबा है, लेकिन कामयाबी मिलेगी ज़रूर।
आज आप जिस लड़के के लिए आए उसे 16 करोड़ का इंजेक्शन चाहिए, कितना टफ रहेगा ये सफ़र और कैसे पूरा किया जाएगा?
बिल्कुल टफ नहीं रहेगा, we'll make sure कि होगा पूरा। बड़े पहले बहुत सारे बच्चों के लिए हम लोग ऑलरेडी वो जंग जीत चुके हैं। ये तो nagpur का बच्चा है और वील मेक श्योर कि हम लोग सब मिल के जंग जीतेंगे।
ये सवाल मेरा नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान का है। हमेशा हिंदुस्तान वालों ने जब भी कोई अच्छा काम करता है तो उसके पैर खींचे। आपको अक्सर पॉलिटिकल पार्टी से भी जोड़ने की बहुत बार कोशिश की गई है। क्या सोनू सूद का कोई मकसद है कि फ्यूचर में पॉलिटिक्स ज्वाइन करने का?
देखिए, आज भी बिना पॉलिटिक्स के आपके सामने खड़ा हूँ, <laughs> एक्टिंग कर रहा हूँ, काम कर रहा हूँ। सो I feel जब आप काम करने निकलते हैं तो लोगों की नोशंस बड़ी होती हैं, लोग अपनी अपनी चीज़ें बोलते ज़रूर हैं, बट वो बोलते हैं ना, रुकना नहीं है, चलते रहना है।
सर एक सवाल ये था कि आपके घर में रेड भी पड़ चुकी है और बहुत सारी तकलीफों का आपको सामना करना पड़ा। दुख नहीं हुआ इस बात का कि जिस हिंदुस्तान के बच्चों के लिए, गरीबों के लिए, उन लोगों के लिए जो तकलीफ में है, मैं जिनकी मदद कर रहा हूं, आज वही हिंदुस्तान के कुछ लोग मुझे परेशान करना चाहते हैं?
नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरा समय नहीं, एक्चुअली सोचने का समय नहीं। आप विश्वास कीजिए, एक दिन मेरे साथ बिताइए, आपको पता चलेगा कि आपको सोचने का समय भी नहीं मिलेगा। इतनी दुनिया बातचीत कर रही है, ढूंढ रही है आपको, जुड़ना चाहती है आपके साथ। सो I think mission कुछ और बड़ा है, इन छोटी चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए।
सर जाते जाते आप nagpur के दर्शकों से क्या कहना चाहोगे उस बच्चे के लिए?
मैं सब बच्चों, सब जितने लोग हैं nagpur के, उनसे ही कहना चाहूँगा कि nagpur ने बड़े बड़े मिशन हैं जो पूरे किए हैं। आज nagpur का एक बच्चा है जिसे आपकी ज़रूरत है, तो प्लीज़ आगे आइए, मिलकर हम लोग उसकी जान बचाएंगे और वील मेक श्योर कि विहान जो है वो ठीक होकर आएगा और जब बड़ा होगा तो कहेगा कि मेरे nagpur ने आज मेरी जान बचाई है। That's what we have to do.
सुना है जो सच्चा काम करता है, अच्छा काम करता है, उसके साथ ऊपर वाला रहता है। उम्मीद करेंगे कि व्यान जल्दी ठीक हो जाए और यहीं पर सेलिब्रेट करेंगे। Thank you so much sir, आपने इतना टाइम दिया, thank you so much. और ये थे सोनू सूद जो कि इंसानियत का चेहरा है और असली चेहरा है। सोनू सूद जिस कॉज के लिए यहाँ पर आए हैं, उनके पेरेंट्स यहाँ पर मौजूद है। सर ये कितने साल का है?
ये अभी 1 साल 4 महीने का है।
तो डॉक्टर्स ने क्या कहा?
डॉक्टर्स ने कहा है इसे जल्द से जल्द वो इंजेक्शन ज़ोलजेंस्मा नाम का इंजेक्शन तुरंत मिलना चाहिए।
अभी तक कितने रुपए कलेक्ट हो चुके हैं?
अभी 2.6 करोड़ इंडिया में इम्पैक्ट गुरु में जमा हो चुके हैं और गो फंड मी में लगभग 1.5 करोड़ के आसपास, यानी लगभग 4 करोड़ के आसपास हमारा हो गया है कलेक्शन।
अभी भी 12 करोड़ रुपए की कमी है और जितने भी nagpur वासी है या पूरा हिंदुस्तान जो हमें देख रहा है, बस एक छोटा सा कदम उठाना है। आपका एक छोटा सा कदम, छोटी सी राशि किसी की ज़िंदगी बचा सकती है। एक माँ से सवाल करूंगा कि एक बेटा जब उंगली पकड़कर आप उसको चलाते होगे, सिखाते होगे, रोज़ एक उम्मीद होती होगी, वो उम्मीद क्या है?
मेरी सिर्फ इतनी इच्छा है कि विहान उठ के चलना चाहिए, एक दिन उतर के बैठ के चल के दिखाना चाहिए, बस यही मेरी इच्छा है। कुछ नहीं, एक होप रहता है माँ को कि नहीं उसका बच्चा एक ना एक दिन ज़रूर चलेगा, शायद आज नहीं कल चलेगा, कुछ दिनों बाद चलेगा। तो वही होप रह के रोज़ रोज़ मेरा यही दिन निकलता है कि विहान एक दिन ज़रूर चलेगा।
डेफिनेटली वो तो ज़रूर होने वाला है, क्योंकि सिर्फ लाखों नहीं पूरा हिंदुस्तान आपके साथ है। और जाते जाते आप nagpur के दर्शकों से और हिंदुस्तान से क्या कहना चाहोगे, क्या अपील करना चाहोगे?
मैं बस यही अपील करना चाहूँगा, जिस तरह सोनू सूद जी यहाँ पे खुद आए हैं और विहान को मदद करना चाहते हैं, तो वैसे ही आप भी विहान के लिए कुछ मदद करें और आप सबके मदद से ज़रूर वो इंजेक्शन उसे मिल जाएगा।
सोनू सूद जुड़ चुके हैं, अब उम्मीदें भी डबल हो चुकी है और पूरा यकीन है कि ये जल्दी सक्सेस हो जाएगी और उसका इलाज हो जाएगा, वो बिल्कुल ठीक रहेगा। आप क्या अपील करना चाहोगे?
मैं भी यही चाहूँगी कि जैसे सोनू सूद सर हमारी हेल्प कर रहे हैं, मैं चाहूँगी nagpur वासियों ने भी मेरे बच्चे को nagpur के बच्चे को आके हेल्प करना चाहिए जितना हो सके उतना, ताकि मेरा बच्चा एक दिन अपने पैरों पे खड़े हो सके।
अगर ये डोनेशन करना है तो कहाँ करना पड़ेगा, किधर करना पड़ेगा?
ये इम्पैक्ट गुरु का प्लेटफॉर्म है, उस प्लेटफॉर्म पे जाके लिंक पे जाके डोनेट कर सकते हैं। जैसे गूगल पे भी अगर सर्च करते हैं विहान फाइट्स SMA और इम्पैक्ट गुरु, तो उसमें वो लिंक आ जाता है।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। उम्मीद करते हैं कि जल्दी से विमान ठीक हो जाए, चलने लग जाए, दौड़ने लग जाए और बहुत जल्दी हम आपसे यहीं मिलेंगे उसके ठीक होने के बाद। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
पूरे देश के लोगों से अपील है, पूरे देश के लोगों से अपील है कि वो आगे आए और डोनेट करें और विहान को मदद करें।
एक छोटी सी उम्मीद और इंसानियत जिंदा है ये साबित करने का और एक बार पूरे देशवासियों को मौका है। एक सोनू सूद जो कई सालों से लगातार कई लोगों की मदद कर रहा है, किसी का ऑपरेशन करवा रहा है, किसी को घर पहुंचा रहा है और लगातार कोशिश कर रहा है कि सब खुश रहे, सबके आंखों में एक खुशियों की चमक रहे। आज आपके पास एक मौका है, छोटा सा डोनेशन करना है, विवान ठीक हो जाएगा, चलने लगेगा और एक माँ को उसका बेटा मिल जाएगा। मैं मान यहाँ से तो विदा मिलूंगा अगले एपिसोड में कुछ नए सवालों के साथ, कुछ नए जवाबों के साथ और कुछ नए चेहरों के साथ। टिल then मान से गुड बाय एंड।